पौष मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसको बैकुंठ एकादशी के नाम से भी जानते हैं। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा होती है। पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने वाले लोगों को अगर संतान नहीं है तो अवश्य ही उन्हें पुत्र की प्राप्ति होती है। भगवान श्री कृष्ण ने महाराज युधिष्ठिर को पुत्रदा ekadashi ki vrat katha इस प्रकार से बताई थी। भद्रावती नगर में एक सुकेतुमान नाम का राजा था। वो बहुत ही दानी था और बहुत ही अच्छी तरह अपनी प्रजा का पालन करता था। उसकी प्रजा में कोई भी दुखी नहीं था। उसकी शादी शैव्या नामक एक राजकुमारी से हुई। बहुत समय बीत गया, लेकिन उन दोनों के कोई भी संतान की प्राप्ति नहीं हुई। इससे वो दोनों राजा और रानी दुखी रहते थे। एक बार तो राजा इतना दुखी हो गया कि उसने सोचा कि मैं खुद ही अपने प्राण हर लेता हूँ, लेकिन उसने ऐसा किया नहीं। वो दुखी होकर वन में चला गया। वन में जाकर वो एक तालाब के किनारे बैठ गया तो उसकी नज़र एक सामने आश्रम पर गई। वो उस आश्रम में गया। वहाँ जाकर उसने सारे ऋषि मुनियों को प्रणाम किया और वहाँ पर बैठ गया। ऋषि मुनियों ने पूछा कि हे राजन, तुम किस तरह से अपना सारा राजपाट छोड़कर इस वन में आ गए हो? तो राजा ने उन्हें अपने मन की सारी ही व्यथा बताई। तो ऋषि मुनियों ने राजा से कहा कि आप पुत्रदा एकादशी का व्रत रखें, जिससे आप देखेंगे कि अवश्य ही आपके घर में एक पुत्र का जन्म होगा। राजा ने राज्य में वापस आकर ये सारी बात अपनी रानी को बताई। फिर राजा और रानी ने मिलके पुत्रदा एकादशी का व्रत किया। समय आने पर रानी गर्भवती हुई और उसके गर्भ से एक अति ही सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। इस तरह से जो लोग भी पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं, अगर उनके घर में संतान नहीं है तो अवश्य ही उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। बोलो श्री कृष्ण जी महाराज की जय।